हेलो दोस्तों, मैं Saurabh Malik आप सभी का TOPICSTUDY में स्वागत करता हूं। दोस्तों, now TOPICSTUDY is a part of Unacademy group. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टेस्ट को। आज का टेस्ट आपका रहेगा करंट टॉपिक्स 2019। देखिए, दो करंट टॉपिक मैंने लिए हैं, एक तो मर्जर ऑफ बैंक और एक न्यू लिस्ट ऑफ गवर्नर्स। जो आपके मर्जर हुए हैं, जो बैंक का विलय हुआ है अभी, वो हम इसमें देखेंगे, और एक जो नए गवर्नर अपॉइंट हुए हैं स्टेट्स में, कुछ स्टेट्स में, वो हम इस वीडियो में देखेंगे। तो ये 25 प्लस क्वेश्चंस हैं आज इस वीडियो में। आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और इन 25 में से आप कितने सही कर पा रहे हैं अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ये वीडियो डेली रात के 9 बजे अपलोड हो जाती है, तो इसको देखना बिल्कुल मत भूला करें। अपने सभी दोस्तों को, अपने सभी ग्रुप्स में भी जरूर शेयर किया करें, ठीक है। हर रोज़ रात के 9 बजे TOPICSTUDY चैनल पे आती है वीडियो, ध्यान रखिएगा। आज की वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कल की वीडियो से क्वेश्चन पूछूंगा, जिसका आंसर आप सभी को नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। क्वेश्चन ये है, दादा साहेब फाल्के ने किस वर्ष अपनी प्रथम फीचर फिल्म निर्मित की थी? तो ये आंसर आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में बताएंगे दोस्तों, ठीक है। चलिए, आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन है, सिंडिकेट बैंक का विलय किस बैंक के साथ किया गया? फटाफट आंसर बता दीजिए। देखिए बिल्कुल सही, सिंडिकेट बैंक का जो विलय हुआ है आपका, वो किस बैंक के साथ में हुआ है? केनरा बैंक के साथ में, ठीक है दोस्तों। तो इसका सही आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर 2 है, इंडिया बैंक का विलय किस बैंक के साथ हुआ है? तो इंडिया बैंक का जो विलय हुआ है, तो यहाँ पे इसका सही आंसर हो जाएगा इलाहाबाद बैंक, ठीक है दोस्तों। इसका सही आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। देखिए एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर यहाँ पे इंडिया बैंक लिखा है तो इंडिया बैंक का विलय किसके साथ में? इलाहाबाद बैंक। अगर आपसे पूछा जाए कि इलाहाबाद बैंक का विलय किसके साथ, तो इंडिया बैंक के साथ में हुआ है। ऑब्वियसली बात है, ये उल्टा सीधा करके क्वेश्चन कैसे भी पूछा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, विजया बैंक और देना बैंक का विलय निम्न में से किस बैंक में किया गया था? तो देखिए इन दोनों बैंक का जो विलय किया गया था, ये आपका किया गया है बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ में, ठीक है। तो इसका सही आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा गाइस। क्लियर है। चलिए क्वेश्चन नंबर 4, आंध्र बैंक का विलय किस बैंक के साथ में किया, किस, अ, अ, बैंक के साथ में किया गया? बिल्कुल देखिए आंध्र बैंक का जो विलय हुआ है वो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के साथ में हुआ है दोस्तों। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। मैं डायरेक्टली जैसे टेस्ट होता है ना, अगर आपको जीके पूरा डिटेल में पढ़ना है, टॉपिक वाइज पढ़ना है, डिटेल में पूरा डिस्क्रिप्टिव के साथ में पढ़ना है तो आप ध्यान रखिए, एक तो वीडियो मेरी आ रही है एक बजे टॉपिक स्टडी चैनल पे ही वन पी एम पे, तो आप इस वीडियो को देख लिया करें। एक आता है थ्री थर्टी पे, ये वन पी एम वाली एन टी पी सी के लिए और थ्री थर्टी वाली आपकी ग्रुप डी के लिए। अगर आपको अच्छे तरीके से बिल्कुल टॉपिक वाइज सारी चीज़ें पढ़नी है तो आप ये दोनों वीडियो देख लिया करें। बाकी ये टेस्ट वीडियो होती है, इसमें मैं आपको डायरेक्ट क्वेश्चन दिखाऊंगा और आंसर पूछूंगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स का विलय किस बैंक में किया गया? तो ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स का विलय जो हुआ है वो है पंजाब नेशनल बैंक में, ठीक है। तो इसका सही आंसर आपको ऑप्शन सी हो जाएगा। यूनाइटेड बैंक का विलय किस बैंक में किया गया दोस्तों? देखिए जल्दी से आंसर बता देना, यूनाइटेड बैंक का विलय किस बैंक के साथ किया गया है? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल यूनाइटेड बैंक का भी विलय आपका पंजाब नेशनल बैंक के साथ में ही किया गया है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आता है दोस्तों, कॉर्पोरेशन बैंक का विलय किस बैंक के साथ किया गया? तो कॉरपोरेशन बैंक का जो विलय हुआ है बिल्कुल यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के साथ में, ठीक है guys, Union Bank of India इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट आपका है, बैंकों के विलय के बाद सार्वजनिक बैंकों की संख्या कितनी होगी? आपको बताना है पब्लिक सेक्टर बैंक जो है वो कितने बन गए हैं आफ्टर मर्जर, आफ्टर मर्ज होने के बाद में कितने बैंक बन गए हैं। तो बिल्कुल आपने सही आंसर लगाया दोस्तों, नीचे कमेंट बॉक्स में बारह बैंक बन गए हैं। वेरी गुड। चलिए कुछ और बैंक से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। एक है भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई? तो भारतीय रिजर्व बैंक की जो स्थापना हुई थी वो एक अप्रैल 1935 में हुई थी दोस्तों। इसका सही आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। और नेक्स्ट है, भारत का पहला मोबाइल बैंक कहाँ स्थापित किया गया? तो भारत का पहला मोबाइल बैंक कहाँ स्थापित किया गया था? ये किया गया था मध्य प्रदेश में। तो इसका सही आंसर आप ऑप्शन बी लगा देंगे, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन ये भी बड़ा ही पूछा जाता है बैंक में ही, भारतीय औद्योगिक विकास बैंक की स्थापना कब हुई थी? यानी कि आईडीबीआई, इसकी स्थापना हुई थी एक फरवरी 1964 में। तो इसका सही आंसर आप ऑप्शन सी लगाएंगे। एक क्वेश्चन था कि 1955 में इंपीरियल बैंक का राष्ट्रीयकरण कर आ, किस बैंक की स्थापना की गई?
तो ये आप सभी जानते होंगे एसबीआई के, ठीक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी 1900, यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का नाम पहले क्या था? Imperial bank of imperial bank था। इसका नाम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का वो था 1955 में, ठीक है दोस्तों। चलिए, एक है आपका क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना कब हुई थी, यानी कि आरआरबी की स्थापना कब हुई थी? वेरी गुड, इसका सही आंसर 1975 हो जाएगा, यानी कि option A is the right answer. एक क्वेश्चन है आपका, किस आयोग की सलाह पर भारतीय रिजर्व बैंक का गठन किया गया था? ये बहुत बार पूछा जाता है कि किस आयोग की यानी कि किस कमीशन की सलाह पर भारतीय रिजर्व यानी कि आरबीआई का गठन किया गया था। बिल्कुल हिल्टन यंग कमीशन इसका सही आंसर रहेगा गाइस, तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं राज्यपाल पे। तो जितने भी राज्यपाल से संबंधित क्वेश्चन हैं जो नए नियुक्त हुए हैं वो मैं आपको बताने वाला हूं। पहला है, महाराष्ट्र के राज्यपाल कौन नियुक्त किए गए हैं? बिल्कुल भगत सिंह कोश्यारी इसका सही आंसर रहेगा, यानी कि option A is the right answer guys, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल कौन है? हिमाचल प्रदेश के, तो इसका सही आंसर रहेगा बंडारू दत्तात्रेय, यानी कि option B is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश के राज्यपाल कौन नियुक्त किए गए? तो मध्य प्रदेश के राज्यपाल कौन नियुक्त किए गए हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा लालजी टंडन, ठीक है। तो मध्य प्रदेश के राज्यपाल लालजी टंडन हो जाएंगे, इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 है, आंध्र प्रदेश के नए राज्यपाल कौन नियुक्त किए गए? इसका सही आंसर रहेगा बिल्कुल विश्वभूषण हरिचंदन, इसका सही आंसर रहेगा, यानी कि option A is the right answer, ठीक है गाइस। चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं, नागालैंड के राज्यपाल कौन है? तो नागालैंड के जो राज्यपाल हैं वो आर एन रवि हैं, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो रहेगा। छत्तीसगढ़ के राज्यपाल कौन नियुक्त किए गए? छत्तीसगढ़ के राज्यपाल कौन नियुक्त किए गए? तो इसका सही आंसर रहेगा अनुसुईया उइके, यानी कि option B is the right answer. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखेगा। अच्छा, बिहार के राज्यपाल कौन है?
बिल्कुल, बिहार के राज्यपाल कौन है? फागू चौहान, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही आंसर रहेगा दोस्तों। ठीक है भाई, फागू चौहान। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, राजस्थान के नए राज्यपाल कौन नियुक्त किए गए? राजस्थान के मैं पूछ रहा हूँ, राजस्थान के जो नए राज्यपाल हैं वो नियुक्त किए गए हैं कलराज मिश्रा। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। केरल के राज्यपाल कौन नियुक्त किए गए हैं? केरल के राज्यपाल कौन नियुक्त किए गए हैं? बिल्कुल देखिए, केरल के राज्यपाल नियुक्त किए गए हैं आरिफ मोहम्मद खान, यानी कि option C is the right answer. Uttar Pradesh के राज्यपाल कौन है? तो ये भी आपको पता होना चाहिए, आनंदीबेन इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, गुजरात के राज्यपाल कौन नियुक्त किए गए? आचार्य देवव्रत इसका सही आंसर रहेगा। ये पांच जो चेंज हुए थे इनसे अलग भी मैं आपको बता रहा हूं। ठीक है, तेलंगाना के नए राज्यपाल कौन नियुक्त किए गए? तो इसका सही आंसर रहेगा तमिलिसाई सौंदरराजन, यानी कि option A is the right answer. ठीक है गाइस। तो।